Hello students, I am saifulnisbah, welcome to my Earth Study channel. बच्चों आई होप आप लोग सभी अच्छे होंगे और मुझे उम्मीद है कि आप लोगों ने इस चैप्टर की अच्छे से एक्सप्लेनेशन देख ली होगी। मैंने पार्ट वन पार्ट टू में आपको डिवाइड करके समझाया है बहुत ही डिटेल में, तो आप लोग इस चैप्टर की एक्सप्लेनेशन देख सकते हो। इस चैप्टर का नाम है क्वालिटी, आपका चैप्टर नंबर फाइव हनीकॉम्ब बुक से है। आज मैं इसके क्वेश्चन आंसर आप लोगों को कराऊंगी, टेक्स्ट बुक क्वेश्चन आंसर जो आप लोगों को दिए गए हैं आपके बुक में पेज नंबर सेवेंटी एट पर। ओके, तो चलिए अब हम लोग अपना फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। What was the author's opinion about Mister Gessler as a boot maker? यानी ऑथर का हमने स्टोरी में पढ़ा था कि आ, हमारे जो ऑथर थे उनका क्या ओपिनियन था मिस्टर गेसलर को लेकर। तो क्या क्या ओपिनियन था? यानी वो बहुत ही अच्छे शूज़ बनाते थे और उनके शूज़ जो हैं वो बहुत ही फिट आते थे और उनके शूज़ जो थे बहुत मिस्टीरियस और वंडरफुल वंडरफुल होते थे। तो ये सारी चीज़ें उनके बूट्स में थी और यही ओपिनियन था ऑथर का हमारे। तो चलिए अब इसका आंसर पढ़ते हैं। The author had a high opinion about Mister Gessler as a boot maker, यानी बहुत ही हाई ओपिनियन था मिस्टर गेसलर को लेकर। He knew that Mister Gessler made only what was ordered. Mister Gessler जो थे वो अपने शूज़ जो होते थे वो ऑर्डर पर ही बनाते थे। And the boots that he made never fail to fit, यानी उनके शूज़ कभी भी बेकार नहीं हुए, यानी जो वो बनाते थे वो बिल्कुल फिट आता था। The author felt that to make such boots as Mister Gessler did seem mysterious and wonderful, यानी ऑथर को मतलब ए, उनके जो शूज़ थे वो उसमें कुछ अलग ही बात लगती थी, यानी उनके शूज़ जो है ना वो मिस्टीरियस और वंडरफुल वंडरफुल होते हैं। चलिए अब अपना सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। Why did the author visit the shop so infrequently? Infrequently यानी कभी कभी, यानी हमारे जो ऑथर होते हैं तो वो कभी कभी उस शॉप में क्यों जाते थे मिस्टर गेसलर की? तो वो इसीलिए कभी कभी जाते थे क्योंकि उन्हें ज़रूरत ही नहीं पड़ती थी वे शॉप में ज़्यादा जाने की, क्योंकि उनके शूज़ जो थे ना वो बहुत ज़्यादा लंबे समय तक चलते थे। वो इतने अच्छे बूट्स बनाते थे कि बहुत जल्दी से टूटते नहीं थे। तो the author visit the shop so infrequently because the boots made by Mister Gessler lasted for lasted for a long time. Okay, question three देखिए। What was the effect on Mister Gessler of the author's remark about a certain pair of boots? यहाँ कौन से पेयर ऑफ बूट्स की बात हो रही है जो कि ऑथर के एक दो, एक पेयर था शूज़ का, उनमें क्रीक, क्रीक की आवाज़ आ रही थी। ओके, यानी वो बूट्स जो थे ना वो आवाज़ कर रहे थे, उन वाले बूट्स की बात हो रही है यहाँ पर। और रिमार्क्स यानी टू कमेंट। जब ऑथर ने ये बात कही कि आपके शूज़ में आपने जो मुझे बनाकर दिए हैं बूट्स, उसमें क्या है वो क्रीक की आवाज़ आ रही है, तो मिस्टर गेस्लर का उस वक्त क्या रिएक्शन था, क्या उन पर इफ़ेक्ट पड़ा। तो When the author remarked that a certain pair of boots he had got earlier creaked, Mr. Gessler looked at him for a time without replying. यानी वो बिना किसी जवाब दिए उन्हें बस कुछ देर के लिए तो देखते ही रहे। एज इफ एक्सपेक्टिंग, इस एक्सपेक्ट से कि him to withdraw, withdraw और क्वालिफाई द स्टेटमेंट, यानी वो अपने शब्द वापस ले लेंगे ऑथर, यानी जो बात उन्होंने निकाली अपने मुँह से वो शायद गलती से निकल गई होगी, हमारे मिस्टर गेस्लर ने सोचा। लेकिन then he said that the shoes should not, should have, should not have creaked. वो कहने लगे नहीं ऐसा नहीं हो सकता कि वो आवाज़ कर रहे होंगे, हमारे मिस्टर गेस्लर कहने लगे। He then asked the author to send the boots back and if he could do nothing of them he would take them off his bills. यानी फिर हमारे ऑथर ने कहा कि नहीं नहीं वो आवाज़ कर रहे हैं सच में। तो हमारे मिस्टर गेस्लर ने कहा कि ठीक है तो मुझे वापस कर के लाओ वो शूज़, वापस लाओ वो शूज़, मैं ठीक करके तुम्हें दे दूँगा, अगर वो ठीक नहीं हुए तो मैं आपका बिल आपको वापस कर दूँगा। यानी वो बहुत ही ज़्यादा, अ, ईमानदार भी थे, ऐसे नहीं थे कि वो मतलब लोगों के, लोगों को बस बेकार चीज़ दे देते थे और पैसे पूरे रख लेते थे, नहीं। क्वेश्चन फोर है हमारा, what was Mister Gessler complaint against big firms. यानी मिस्टर गेस्लर ने क्या क्या कंप्लेंट यानी क्या क्या शिकायतें की बिग फर्म्स को लेकर, यानी बड़ी बड़ी जो इंडस्ट्रीज में शूज़ बनाती हैं उनको लेकर मिस्टर गेस्लर ने क्या कहा। तो उन्होंने कहा Mister Gessler complaint against big firms was that they got customers only because of advertising and not because of any quality work. यानी जो बड़े-बड़े फर्म्स होते हैं, लोग इन पर जो इनके कस्टमर्स आते हैं वो इसलिए नहीं आते हैं कि वो बहुत अच्छे शूज़ बनाते हैं, बल्कि, बल्कि इसलिए आते हैं क्योंकि वो एडवर्टाइजमेंट करते हैं सिर्फ। Mister Gessler who loved his job and who used to make good quality boots and had very little work because people preferred that, uh, the big firms. यानी, अ, जो मिस्टर गेस्लर हैं वो अपने काम से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं और वो बहुत मेहनत से अपने ये शूज़, अ, अच्छी क्वालिटी के बनाते हैं, लेकिन, अ, पीपल, अ, बड़े बड़े जो इंडस्ट्रीज़ होती है उनके शूज़ को ज़्यादा पसंद करें, इसलिए इनका काम छिन गया है हमारे मिस्टर गेस्लर का, क्योंकि वो एडवर्टाइजमेंट बहुत अच्छा करते हैं बड़े बड़े इंडस्ट्रीज़।
क्वेश्चन फाइव देखिए, Why did the author order so many pairs of boots? Did he really need them? जब हमारे मिस्टर गैसलर ने वो सारी अपनी हार्ड, मतलब अपनी सारी चीज़ें बताई कि मुझे कितनी मुश्किल होती है ये सब काम करने में, मतलब मैं कितनी मेहनत करता हूँ लेकिन मेरे पास कोई काम नहीं है, तो सारी बातें जब आ, हमारे ऑथर सुनते हैं तो उन्हें बहुत ही ज़्यादा दुख सा होता है इस बात को सुन के, और वो बहुत अचानक बहुत सारे पेयर्स ऑफ बूट्स ऑर्डर कर देते हैं ताकि उनकी हेल्प हो जाए। क्या, और इसमें पूछा गया है क्या उनको इतने सारे पेयर ऑफ शूज़ की ज़रूरत थी? तो नहीं, उन्हें ज़रूरत नहीं थी, लेकिन उन्हें उन्होंने इसलिए ऑर्डर किए ताकि उनकी हेल्प हो जाए मिस्टर गैसलर की। The author knew that Mr. Gessler made good quality boots. Every single pair of boots was good enough to last a long time. यानी मिस्टर गैसलर बहुत ही अच्छी क्वालिटी के बूट्स बनाते थे और उनके बूट्स जो थे ना वो बहुत लास्ट लास्ट लॉन्ग टाइम चलते थे। He came to know from Mr. Gessler himself that in spite of his love for his job, he could not get much work. यानी जब मिस्टर गैसलर ने बताया कि मैं अपने काम से बहुत प्यार करता हूँ लेकिन मेरे पास अब कोई काम ही नहीं है, ज़्यादा कोई कस्टमर आता नहीं है। This was because people preferred buying boots from big firms, क्योंकि जो लोग हैं वो बड़े बड़े फर्म इंडस्ट्रीज़ इन सब के बूट्स को ज़्यादा प्रेफर कर रहे हैं आजकल एडवर्टाइजमेंट की वजह से। सो, इसीलिए उनका काम छिन गया। Seeing his hardship and struggle, the author decided to order many pairs of boots even though he really did not really need them. यानी इसीलिए उन्होंने उनके स्ट्रगल को देख के ये डिसाइड किया कि वो बहुत सारे शूज़ ऑर्डर करेंगे, लेकिन उनको ज़रूरत नहीं थी इनकी। बच्चों, आपके टेक्स्ट बुक में आपके फाइव क्वेश्चन दिए गए थे तो मैंने आपको करा दिए हैं। तो अगर आप लोगों को अभी भी इसके एक्सप्लेनेशन अच्छे से समझ ना आई हो, कुछ भी ना समझ में आया हो, तो आप लोग मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मैं आपको वहाँ पर रिप्लाई दे दूँगी। और आगे मैं आपको वीडियो लाती रहूँगी, तो आप लोग देखते रहें। अगर आप लोगों को किसी और सब्जेक्ट से रिलेटेड कुछ पूछना है या फिर वीडियो चाहिए तो आप लोग वो भी बता सकते हो मुझे। तो चलिए आज की वीडियो हम यहीं पर अपनी एंड करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।